नमस्कार, NewsClick में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे electoral bond यानी कि चुनावी बॉन्ड के बारे में। हमारे साथ मेहमान हैं anjali bhardwaj ji। Welcome to NewsClick. Anjali ji NCPRI के साथ जुड़ी हुई हैं, वो एक आरटीआई एक्टिविस्ट हैं और उन्होंने रिसेंटली हाल ही में एक आरटीआई के ज़रिए काफ़ी सारा इन्फॉर्मेशन वो पब्लिक के सामने लाई हैं। तो uh, पहले हम शुरू करते हैं कि uh, ये electoral bond आखिर चीज़ क्या है,
देखिए, electoral bond बहुत सीधी तरी, तरीके से अगर हम सोचें तो केवल एक इंस्ट्रूमेंट है, एक तरीका है जिससे कि कोई भी इंडिविजुअल या कंपनी किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को फंडिंग दे सकते हैं, पैसे दे सकते हैं एक पूरी तरह से गोपनीय तरीके से। तो मतलब अगर मैं electoral bond खरीद कर किसी पॉलिटिकल पार्टी को दूं तो किसी को पता नहीं चलेगा कि मैंने कितने पैसे पॉलिटिकल पार्टी को दिए, मैंने दिए और किस पार्टी को दिए, ये भी पता नहीं चलेगा। तो पूरी तरह से गोपनीय है। केवल बैंक को, जो कि एसबीआई है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, जो कि नेशनल बैंक है और इसलिए गवर्नमेंट कंट्रोल बैंक है, इसलिए उसको मालूम होगा, आईटी डिपार्टमेंट में जानकारी होगी और इसलिए गवर्नमेंट को मालूम होगा, रूलिंग पार्टी को मालूम होगा और किसी को मालूम नहीं होगा
कि किसने पैसे दिए और किसको दिए।
जी जी
तो जो पैसे देने वालों में कंपनी भी आती है, तो उनका नाम या उनका पता गोपनीय रखना ये ये ज़रूरी क्यों है?
बिल्कुल। देखिए, अगर हम थोड़ा पहले से इसको हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव में देखें, आ, हमारे देश में एक बहुत बड़ी समस्या ये रही है कि पॉलिटिकल पार्टीज़ की जो फंडिंग है वो ट्रांसपेरेंट नहीं रही और ये मांग बार-बार उठी लोगों की ओर से कि हमें मालूम होना चाहिए कि कौन पॉलिटिकल पार्टीज़ को पैसे देते हैं, क्योंकि जब हम वोट करने के लिए जाते हैं तो हमारे लिए जानकारी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर हम सोचें तो पार्टियां उन्हीं के लिए काम करेंगी जो उन्हें पैसे देते हैं और क्विड प्रो को का पूरा मामला होता है।
जी।
तो पार्टी यदि किसी कॉरपोरेट से पैसे लेती है, चाहे वो अंबानी हो, अडानी हो, टाटा हो, बिरला हो, कोई भी हो, तो जब वो पावर में आएगी पार्टी जीत कर, तो वो उन्हीं के हित में पॉलिसीज बनाती है, उन्हीं के हित में काम करने की कोशिश करेगी, क्योंकि वो उनके फंडर हैं। तो जब एज अ सिटीज़न हम वोट करने के लिए जाते हैं तो हमें ये जानकारी होना बहुत ज़रूरी है कि किस पार्टी को कौन पैसे दे रहा है। तो ये मांग शुरू से रही है, पर पहले जो लॉज थे उसके तहत यदि बीस हज़ार रुपये से कम कोई भी डोनेशन दे पॉलिटिकल पार्टी को, तो कानूनी तौर पर उनका डोनर का नाम बताने की ज़रूरत नहीं थी, उसमें गोपनीयता थी। तो डिमांड ये थी कि ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए है, लोगों को पारदर्शिता होनी चाहिए, जानकारी होनी चाहिए कि बीस हज़ार से भी कम जो है वो पैसे कौन दे रहे हैं लोग।
अब जो इलेक्टोरल बॉन्ड आए उस समय पे सरकार ने तो ये कहा, finance minister ने पार्लियामेंट में भी कहा, बाहर भी यही बात कही कि हम पारदर्शिता लाने के लिए इलेक्टोरल बॉन्ड ला रहे हैं।
जी।
पर अगर इलेक्टोरल बॉन्ड की स्कीम को देखें तो वो बिल्कुल उससे उलट है। वो कहता है कि बॉन्ड स्कीम ही एक इस तरह से सेटअप है कि किसी को मालूम ही नहीं चलेगा। बीस हज़ार तो छोड़िए, अब कोई बीस हज़ार करोड़ रुपए भी किसी पॉलिटिकल पार्टी को दे तो पॉलिटिकल पार्टी को बताने की ज़रूरत नहीं है कि किसने पैसे दिए, उनको जानकारी नहीं होगी और लोगों को जानकारी नहीं होगी कि किसने पैसे दिए और कितने पैसे दिए।
तो क्या आप कंपनीज को, सरकार को जो फाइलिंग करती हैं, अपने एनुअल रिपोर्ट वगैरह जो दर्ज करने पड़ते हैं, क्या उसमें भी ये रिवील नहीं करना पड़ेगा कि उनके पैसे कहाँ गए?
देखिए, पार्टीज को ये बताना पड़ेगा कि पैसे इलेक्टोरल बॉन्ड खरीदने के लिए इस्तेमाल हुए, लेकिन कहाँ गए, किस पार्टी को गए, ये बताने की ज़रूरत नहीं है। तो जब इलेक्टोरल बॉन्ड्स को बनाया गया लीगल एक तरीके से, तो फाइनेंस एक्ट जो था 2017 का, उसमें मोटे-मोटे तौर पर तीन चार चेंजेस किए गए। पहली चीज़ आरबीआई का जो एक्ट है उसमें सेक्शन 31 को बदला गया, जिसमें कहा गया कि इलेक्टोरल बॉन्ड की स्कीम सरकार बना सकती है और इलेक्टोरल बॉन्ड जारी होंगे। फिर दूसरी चीज़ कंपनीज एक्ट को चेंज किया गया, जिसमें एक चीज़ जो कही गई वो ये थी कि अगर आप इलेक्टोरल बॉन्ड लेंगे और खरीदेंगे तो आपको ना शेयर होल्डर्स को बताने की ज़रूरत है और ना ही ये खुलासा करने की ज़रूरत है कि आपने किस कम, किस पार्टी को ये बॉन्ड दिए। साथ ही में ये भी कहा गया कि पहले 7.5% की लिमिट होती थी, तो अगर कोई कॉरपोरेट पिछले तीन साल के जो उनके प्रॉफिट हैं उसके 7.5% से ज़्यादा देना चाहे वो नहीं दे सकते थे किसी पॉलिटिकल पार्टी को डोनेशन में।
प्रॉफिट, मुनाफा।
अब उस लिमिट को भी हटा दिया गया है। तो इसका मतलब कि कोई भी फ्लाई बाय नाइट ऑपरेटर आ सकते हैं, शेल कंपनी सेटअप हो सकती है और वो अपना पूरा का पूरा फंड किसी पार्टी को इलेक्टोरल बॉन्ड के रूप में दे के गायब हो सकते हैं।
जी।
और साथ ही में एफसीआरए को भी चेंज कर दिया गया। अब पॉलिटिकल पार्टीज फॉरेन फंड्स भी ले सकते हैं, तो ऐसे में कोई फॉरेन एंटिटी भी आकर अब इलेक्टोरल बॉन्ड खरीदेगी, किसी को मालूम नहीं पड़ेगा कि किसने फंड खरीद, ये बॉन्ड खरीदे हैं और पार्टी को फंड कर दिया। तो पूरा जो इलेक्टोरल प्रोसेस है वो ही विशिएट होने का इसमें बहुत बड़ा खतरा है।
और ये ये चीज़ आप ही नहीं कह रही हैं, ये अलग-अलग सरकार के विभागों ने कहा है, डिपार्टमेंट ने कहा, आरबीआई ने कहा है, इलेक्शन कमीशन ने कहा है कि ये सारे रिस्क आते हैं इलेक्टोरल बॉन्ड के साथ।
देखिए, बिल्कुल आपने सही बात कही, क्योंकि ये आ, केवल आ, लोगों की ही बात तक सीमित नहीं रहा है। अभी जो आरटीआई एप्लीकेशंस डाली गई जो एप्लीकेशंस जो हमने डाली और उसमें जवाब आए हैं, उसमें पूरी कॉरेस्पॉन्डेंस का ट्रेल निकला है। तो सरकार ने जब फाइनेंस एक्ट के ज़रिए जब आरबीआई लॉ के अंदर चेंज किया कि अब इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम बनाई जाएगी, उस समय पे भी आरबीआई ने उसकी खिलाफत की। उसके बावजूद सरकार ने ये आरबीआई एक्ट को बदला और कहा कि अब से इलेक्टोरल बॉन्ड्स बनेंगे। उसके बाद जब स्कीम बननी शुरू हुई, उसकी तैयारी में जब बातचीत हुई डिफरेंट रेगुलेटर्स से, आरबीआई से, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया से, इन सबने अपनी आपत्ति जताई इन इलेक्टोरल बॉन्ड्स पर, क्योंकि उन्होंने यही बातें कही कि देखिए ये बॉन्ड्स जिस हाल में अभी स्कीम है उसमें तो ये black money का ज़रिया बन जाएंगे बनाने का, जनरेट करने का, मनी लॉन्ड्रिंग होगी। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने तो ये भी कहा कि हमारी जो पूरी सॉवरेनिटी है उसको खतरा है और अंडरमाइन होगी। तो उन्होंने बहुत सारे खतरों के बारे में सरकार को लगातार लिखा। साथ ही इलेक्शन कमीशन ने कहा कि अगर हमें पता ही नहीं होगा कि कौन सी पार्टी कहां से पैसे ले रही है तो शेल कंपनियां सेटअप होने लगेंगी और बाहर से फॉरेन एंटिटीज देश में पैसा डालने लगेंगी पॉलिटिकल पार्टीज में, जो कि पूरी जो हमारी पॉलिटिकल व्यवस्था है उसको बर्बाद कर सकता है। तो इन सब चीज़ों के बावजूद जो चिट्ठियां आपस में एक्सचेंज हुई हैं, जो आरटीआई के ज़रिए निकली हैं, उसमें स्पष्ट रूप से निकल के आता है कि फाइनेंस मिनिस्ट्री ने हर एक ऑब्जेक्शन को नज़रअंदाज किया। आरबीआई ने लास्ट तक भी अपना अप्रूवल डायरेक्टली नहीं दिया स्कीम को। उसके बावजूद सरकार ने कहा कि हम इनडायरेक्ट अप्रूवल मानते हैं, क्योंकि आरबीआई ने फाइनली कहा कि हमारे बोर्ड ने इतना मना किया है, पर फिर भी अगर सरकार करना चाहती है देन लेट इट बी. और उस उसी टर्म को यूज़ करके सरकार ने कहा कि लेट इट बी का मतलब है इनडायरेक्ट अप्रूवल, और आगे स्कीम को बना दिया गया। तो
आपको क्या लगता है कि सरकार इतना कीन क्यों है, इतना जुट क्यों गई है इलेक्टोरल बॉन्ड की स्कीम के पीछे?
देखिए, सीधी सी बात है, चाहे ये कहा गया कि हम पारदर्शिता लाना चाहते हैं स्कीम में, और जब स्कीम आई और सवाल पूछे गए तो उस समय पे जो vitt mantri थे श्री arun jaitley, उन्होंने ये कहा कि लोग काले धन को इसलिए कैश में देना चाहते हैं पॉलिटिकल पार्टीज को, वो वाइट में इसलिए नहीं देना चाहते क्योंकि डोनर्स आइडेंटिफाई नहीं होना चाहते कि हमने पैसे दिए, क्योंकि रूलिंग पार्टी जो पावर में होती है उससे वो डरते हैं कि कहीं उन्होंने ऑपोजिशन को पैसे दे दिए तो रूलिंग पार्टी उनके खिलाफत में काम करेगी।
लेकिन जो ये सेटअप हुआ है स्कीम, इसमें बड़े एक गोपनीय तरीके से और जिस तरीके से ये स्कीम बनाई गई है उसमें सिर्फ एक ही पार्टी को पता चलेगा कि किसने किसको पैसा दिया और कितना पैसा दिया, और वो है रूलिंग पार्टी। तो ये सीधी सी बात यह है कि हाथी के दांत खाने के और और दिखाने के और, तो कहा कुछ जा रहा है और किया कुछ उसका बिल्कुल ही विपरीत जा रहा है।
मतलब क्योंकि ये सरकार की स्कीम है।
तो सरकार जो स्कीम लाई है वो पूरी तरह से लेवल प्लेइंग फील्ड को डिस्ट्रॉय करती है इलेक्टोरल बॉन्ड्स में। अगर कोई पैसे देते हैं इलेक्टोरल बॉन्ड्स का इस्तेमाल करते हुए तो रूलिंग पार्टी को, क्योंकि सरकार को मालूम होगा इसलिए रूलिंग पार्टी को मालूम होगा किसने पैसे दिए, ना ऑपोजिशन पार्टीज को मालूम होगा और ना ही लोगों को मालूम होगा।
जी।
तो ये जो पूरी बात कही गई कि इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम हम इसलिए बना रहे हैं कि बिना किसी डर के वाइट मनी में डोनर्स पैसे दे सके और किसी पार्टी को, रूलिंग पार्टी को पता ना चले, ये सरासर झूठ थी।
और जो इन्फॉर्मेशन रहेगी स्कीम की, डोनेशन की, वो सिर्फ सरकार के पास रहेगी क्योंकि एसबीआई ही बैंक है।
बिल्कुल, देखिए SBI is a national bank, तो नेशनल बैंक के पास सूचना है।
जी।
अब ये कहा गया लोगों से जब स्कीम आई कि हमने तो कोई सीरियल नंबर नहीं रखा इस पे, इसको ट्रेस करने का कोई तरीका नहीं है, किसी को डरने की ज़रूरत नहीं है, एसबीआई को भी नहीं पता होगा, किसी को भी नहीं पता होगा।
जी।
लेकिन फिर ऐसा से मालूम पड़ा, किसी ने मालूम लगाया कि यूवी लाइट में जब उसको देखते हैं तो एक सीरियल नंबर नज़र आता है। अब जो आरटीआई एप्लीकेशन लगा के जो सूचना आई है उसमें एसबीआई ने खुद कहा है कि अगर हम सीरियल नंबर नहीं डालेंगे तो हम ऑडिट ट्रेल कैसे करेंगे, हमें कैसे मालूम होगा कि कोई फोर्जरी नहीं हो रही इन बॉन्ड्स की। तो इसलिए सीरियल नंबर डालना तो ज़रूरी है। और सरकार कहती है कि हाँ ये तो ठीक बात है, दैट मीन्स उन्होंने सीरियल नंबर डाले हैं बॉन्ड्स पे, तो क्लियरली एसबीआई को मालूम है कहाँ पर कितना बॉन्ड खरीदा गया, कितने का, किसने खरीदा, क्योंकि वो केवाईसी उनके पास जमा होगी। और ये भी जानते हैं कि वो सीरियल नंबर किस पॉलिटिकल पार्टी के पास गया, क्योंकि वो भी पार्टी को कुछ डेजिग्नेटेड अपने अकाउंट में ही डालना है।
जी।
तो देखिए बैंक को, नेशनल बैंक को मालूम है, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में भी अमाउंट देना पड़ रहा है, तो सरकार को तो जाहिर है कि मालूम है, और सरकार को मालूम है तो रूलिंग पार्टी को मालूम ही है। तो ये सूचना जो है ये केवल लोगों से और अपोजिशन पार्टी से गोपनीय रखी गई है, सरकार और रूलिंग पार्टी के पास इसकी पूरी सूचना है।
तो कल ऐसा भी हो सकता है कि जो सरकार आज रूलिंग पार्टी है, कल वो अपोजिशन पार्टी है, लेकिन ये स्कीम का डिज़ाइन कुछ ऐसा है जैसे कि आ, मतलब शायद bjp ऐसा सोच रही है कि अभी हम हैं और कल किसने देखा। तो ये ये सोच मतलब ये समझना थोड़ा मुश्किल है क्योंकि उन्होंने अपने ही प्रोटेक्शन के लिए कुछ रखा नहीं है कि कल को अगर वो सत्ता में ना हो फिर क्या होगा। तो
देखिए, ये सवाल तो bjp से ही पूछना होगा, लेकिन जहाँ तक मुझे समझ में आ रहा है शायद bjp का ये सोच रही हो कि इसके ज़रिए से सारा पैसा जो है जो उनके पास आएगा और जो पूरी लेवल प्लेइंग फील्ड डिस्ट्रॉय होगी, उससे शायद वो कभी सत्ता से बाहर जाए ही ना। तो ये जो स्कीम है इसके ज़रिए जो 6000 करोड़ रुपए ट्रांसफ़र हुए हैं अभी तक, उसमें से सारे की सूचना तो है भी नहीं कि किस पार्टी को गया है पैसा। केवल फर्स्ट ट्रांच की जो सूचना निकली है कि बॉन्ड्स किसके पास गए हैं, उसमें से 90% से ज़्यादा बॉन्ड्स जो हैं वो bjp के पास गए हैं। तो ज़्यादातर पैसे इलेक्टोरल बॉन्ड्स का इस्तेमाल से समझ में आ रहा है कि bjp के पास ही जा रहे हैं। तो क्लियरली द बेनिफिशियरी जो इसके हैं वो bjp ही हैं। तो शायद यही सोच रही होगी कि पैसे आएंगे तो सत्ता वहीं रहेगी।
ये यानी कि एक तरह से इलेक्टोरल बॉन्ड वाली स्कीम हम कह सकते हैं कि डेमोक्रेसी के ही खिलाफ है या एंटी डेमोक्रेटिक स्कीम है।
देखिए, ये समझना होगा कि किसी भी लोकतंत्र में सबसे we all have the right to know, मतलब वो तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि लोगों को जानने का अधिकार है, क्योंकि यदि वो जानेंगे नहीं तो वो अपनी freedom of speech, freedom of expression और वोटिंग तो एक फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है, उसको कैसे ठीक से एक्सरसाइज करेंगे।
जी।
तो लोकतंत्र में इससे ज़्यादा ज़रूरी कोई सूचना तो हो ही नहीं सकती एक वोटर के लिए कि पॉलिटिकल पार्टीज़ के पास पैसे कहाँ से आ रहे हैं। ज़रूरत ये थी कि जो पहला सिस्टम था उसमें जो कमियां थी उनको ठीक किया जाए। कमी जैसे मैंने बताया यही थी कि black money पार्टीज़ ले सकती थी, और दूसरी बात ये भी थी कि पार्टीज़ को बीस हज़ार रुपये से कम किसी ने भी दिया हो उसका नाम बताने की ज़रूरत नहीं थी। ज़रूरत ये थी कि अगर कोई रिफॉर्म आता तो ये होता कि आप कैश लेना बिल्कुल बंद कर दें, और दूसरी बात पूरी तरह से पारदर्शी हों सभी पार्टीज, बताएं कि वो कहाँ से पैसे ले रही हैं। उसकी जगह सरकार ये इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम ले आई, जो कि जो हमारा लोकतांत्रिक अधिकार है, सूचना का अधिकार, जानने का अधिकार, उसके बिल्कुल विपरीत है, उसके ऊपर पूरी तरह से प्रहार है। और आप अगर ये देखिए कि 2013 में सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन, जो केंद्रीय सूचना आयोग है, उसके स्पष्ट ऑर्डर्स हैं। उन्होंने कहा कि जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, छह पॉलिटिकल पार्टीज़ का उस टाइम पे चर्चा थी, छह पॉलिटिकल पार्टीज़ को उन्होंने कहा कि पॉलिटिकल पार्टीज़ आरटीआई के दायरे में आती हैं, तो उन उन्हें सूचना देनी है लोगों को। सूचना के अधिकार के तहत कोई भी उनसे पूछ सकता है कि आपके पास कितने पैसे आए, कहाँ से आए, आपने पैसे कहाँ खर्च किए।
जी।
पार्टीज को ये चाहिए था कि वो इस ऑर्डर को माने। आज तक एक भी पॉलिटिकल पार्टी ने वो ऑर्डर माना नहीं है। अब bjp अगर ये कहती, और bjp की सरकार थी उस समय पे आ, 2017 में जब ये इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम बनी, तो bjp अगर कह रही है हम पारदर्शिता चाहते हैं, तो उन्हें तो सबसे पहले ये कहना चाहिए था कि हम तुरंत आरटीआई के दायरे में आते हैं। अगर मंशा वास्तव में ये थी कि पारदर्शिता बढ़े तो उसका तो बहुत सही और सरल तरीका यही था कि आप सीआईसी का ऑर्डर मानिए और राइट टू इंफॉर्मेशन के दायरे में आइए और लोगों को सूचना दे दीजिए, वैसे ही पारदर्शिता बढ़ जाएगी।
जी।
कुछ उसके अंदर रिफॉर्म और करिए, कुछ बेटर करिए। ये उल्टा सिस्टम लाने से तो कोई पारदर्शिता नहीं बढ़ी और बल्कि जितनी थोड़ी बहुत ट्रांसपेरेंसी थी भी सिस्टम में वो भी पूरी तरह से ध्वस्त हो गई है।
तो आरटीआई के ज़रिए से आपने 2019 मार्च तक के सारी फाइलें आपने एक्सेस करी हैं। ये अब पब्लिक इंफॉर्मेशन माना जाए कि जो भी आपकी 300 के करीब पन्ने हैं, तो इसमें क्या प्राइम मिनिस्टर का जो ऑफिस है उसमें नितिन सेठी की जो जर्नलिस्ट की स्टोरी है उसमें भी पीएमओ का जिक्र आता है, तो प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस तक क्या पारदर्शिता की कमी पाई है आरटीआई के जब आप पन्ने पढ़ते हैं?
देखिए, जो आरटीआई में जवाब आया है उसमें आ, पेपर्स निकले हैं जिसमें लिखा गया है कि प्राइम मिनिस्टर के साथ में ब्रीफिंग हुई और जो समझ आता है पेपर से, और वो आप पब्लिक डोमेन में है पेपर, कोई भी देख सकते हैं कि जब प्राइम मिनिस्टर के साथ ब्रीफिंग हुई कि इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम क्या है, प्रपोजल्स रखे गए और उन पे चर्चा हुई, तो एक जो प्रपोजल जो एक स्क्रैप कर दिया गया वो था लोगों से उस स्कीम की डिटेल्स को शेयर करना, पॉलिटिकल पार्टीज के साथ उसको सर्कुलेट करना स्कीम को, और लोगों के साथ में कंसल्टेशन करना, उनसे पूछना कि पब्लिक कंसल्टेशन करके कि आप अपनी राय दीजिए और पॉलिटिकल पार्टी से पूछना, लेकिन जो कि होना भी चाहिए क्योंकि लोकतंत्र का मतलब ही ये है।
जो कि आजकल आम बात है।
तो ये ये प्रपोजल जो है वो स्क्रैप कर दिया गया उस मीटिंग के बाद। तो ऐसा प्रतीत होता है पेपर से कि जो ये प्रपोजल था और इस प्रपोजल को हटा दिया गया और ये स्कीम जो है वो बिना किसी पब्लिक कंसल्टेशन के और बिना पार्टियों के, जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनसे डिस्कस किए बगैर, उन्हें सर्कुलेट किए बगैर बना दी गई। तो ये जो है वो तो लोकतांत्रिक प्रिंसिपल्स के बिल्कुल खिलाफ है, क्योंकि इन एनी केस सरकार की एक प्री लेजिस्लेटिव कंसल्टेशन पॉलिसी है जिसमें लिखा है कि सारे कानून, सारे सबॉर्डिनेट लेजिस्लेशंस जब बनते हैं तो उसमें लोगों की भागीदारी होनी चाहिए, उनसे बातचीत होनी चाहिए, अफेक्टेड पार्टी से बातचीत होनी चाहिए। वो कुछ नहीं हुआ और वो प्राइम मिनिस्टर के साथ जब ब्रीफिंग हुई उसके बाद पेपर से नजर आता है कि उसको स्क्रैप कर दिया गया प्रपोजल को।
ये मामला अब सुप्रीम कोर्ट भी आ, कहीं ना कहीं वो हियरिंग्स चली रही हैं, तो इसमें सुप्रीम कोर्ट में कहाँ तक पहुँचा है ये किस्सा?
देखिए, सुप्रीम कोर्ट में 2017 में केस डाला गया था, पब्लिक इंटरेस्ट याचिका डाली गई थी। अनफॉर्चुनेटली कोर्ट ने इसको वो प्रायोरिटी नहीं दी जो कि हमें उम्मीद थी कि कोर्ट देंगे। और फाइनली जब ये मुद्दा हियरिंग के लिए उठाया गया, वो 2019 में चुनाव से बिल्कुल पहले उठाया गया। कोर्ट ने जब थोड़ी बात सुनी, थोड़ी हियरिंग हुई, उसके बाद कोर्ट ने ये कहा कि ये मुद्दा तो बहुत गंभीर है और लोकतंत्र के लिए ये एक बहुत ग्रेव इशू है, इससे बहुत कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं। तो कोर्ट ने कहा कि अभी हम इसकी सुनवाई नहीं करेंगे, समय नहीं है, चुनाव के बाद हम इसकी सुनवाई करेंगे। और साथ ही में कोर्ट ने ये कहा कि सभी पार्टीज जो हैं वो बता दें एक सील्ड एनवेलप में इलेक्शन कमीशन को कि उनके पास किसने कितने पैसे दिए। अब देखिए, हमें ये थोड़ा सा कंसर्निंग लगा ये डिसीजन, क्योंकि पहली बात तो ये है कि पॉलिटिकल पार्टीज चाहे उन्हें मालूम भी हो कि कौन पैसे दे रहा है, वो हमेशा ये कहकर बच सकती हैं कि हमें नहीं मालूम, ये तो गोपनीय सूचना है, हमें नहीं मालूम है।
जी।
तो पहली चीज़ जो वो उन्होंने कहा कि पार्टीज लिख के सूचना दे, वो अपने में एक हमें सवाल लगा। दूसरी चीज़, जब कोर्ट को ये नज़र आया कि इलेक्टोरल बॉन्ड से हमारे लोकतांत्रिक व्यवस्था को और इलेक्टोरल व्यवस्था को एडवर्स कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं, तो उम्मीद कहीं ये भी थी कि कोर्ट ये कह सकते थे कि इलेक्टोरल बॉन्ड्स के ज़रिए जो पैसे आए हैं उसका इस्तेमाल नहीं हो सकता इलेक्शंस में, लेकिन उसके बिना इलेक्शंस हुए। उसके बाद भी अभी तक हियरिंग शुरू नहीं हुई है, बल्कि हम देख रहे हैं कि स्टेट्स के अंदर चुनाव हो चुके हैं, इलेक्टोरल बॉन्ड्स के ज़रिए से पैसे आते जा रहे हैं, चुनाव में इस्तेमाल होते जा रहे हैं। हम देख रहे हैं हाल ही में महाराष्ट्र में क्या हो रहा है, जिस तरीके की हॉर्स ट्रेडिंग के जो एलिगेशंस बार बार लगाए जाते हैं, तो मनी का तो बहुत बड़ा रोल है। तो उम्मीद यही है अब कि कोर्ट जल्द से जल्द, एक भी और इलेक्शन होने से पहले, उम्मीद यही रहेगी कि कोर्ट अब इस मामले की सुनवाई करेंगे। बहुत सारा नया जो सूचना है, इंफॉर्मेशन है, वो अब बाहर आया है आरटीआई के ज़रिए से। तो ये जो सूचना बाहर आई है, इसका इसको भी कोर्ट होपफुली इसका भी अध्ययन करेंगे and they will give a judgement जो कि इस तरह की जो गोपनीयता है इसके इसको बंद कराए।
बेसिक प्रॉब्लम है इलेक्शन फंडिंग, जो हर पॉलिटिकल पार्टी और हर सिटीज़न को कंसर्न करता है। तो पॉलिटिकल पार्टी की फंडिंग क्या इलेक्शन की फंडिंग सरकार ने करनी चाहिए? इसका अल्टीमेट फाइनल सोल्यूशन क्या हो सकता है?
देखिए, फंडिंग कोई भी करे, प्रॉब्लम्स वही रहेंगी जब तक पारदर्शिता नहीं होगी। मैं आपको सिंपल सी एग्जाम्पल देके बता सकती हूँ। आज अगर कोई किसी की स्टेट फंडिंग नहीं है पॉलिटिकल पार्टी की, वो अपने पैसे रेज कर रहे हैं, उन्हें बताने की अगर ज़रूरत ना हो कि कहाँ से रेज़ कर रहे हैं, कैसे रेज़ कर रहे हैं। बहुत सारी पार्टीज़ कहती हैं हमें तो छोटा चंदा मिलता है, बीएसपी जैसी पार्टीज़ ने तो कहा है कि हमारा तो मेजॉरिटी ऑफ फंडिंग जो आती है वो छोटे चंदे में ही आती है, तो हम बता ही नहीं सकते कि कोई भी हमें कितना पैसा देता है, कैश में इकट्ठी होती है वो सब। अब अगर ऐसी व्यवस्था रही, ऐसे में स्टेट फंडिंग और भी देना शुरू कर दे इन पार्टीज़ को, तो पब्लिक एक्सचेकर के पैसे भी उन्हें मिलने लगे, लेकिन ये बाकी का सिस्टम तो बंद नहीं होगा। कैश तो वो फिर भी इकट्ठा कर सकते हैं, अनोनिमसली पैसे इकट्ठे कर सकते हैं। तो मतलब केवल ये हो जाएगा कि एक्सचेकर के ऊपर और मार, क्योंकि वो उन्हें अब और अपने एक्सचेकर का फंड भी पार्टीज को एक्स्ट्रा मिलने लगेगा। तो कहने का मतलब यह है कि अगर हमें सुधार व्यवस्था में चाहिए तो सबसे पहला जो कदम उठाने की ज़रूरत है वो ये है कि पार्टीज पारदर्शी हों, वो लोगों को बताएं कि वो कितना पैसा ले रही हैं, ब्लैक में मनी एक्सेप्ट नहीं होना चाहिए, कैश में मनी एक्सेप्ट नहीं होना चाहिए है, और ये जो इलेक्टोरल बॉन्ड टाइप की स्कीम है ये बंद होनी चाहिए है। हाँ, उसके बाद जब ये सारे सिस्टम्स प्लेस में हो उसके बाद में बात हो सकती है कि स्टेट कुछ फंडिंग करे जिससे कि सब पार्टीज़ को अलग-अलग तरीके से फंड उठाने की ज़रूरत ना पड़े और एक दायरे में सब पार्टीज़ इलेक्शन लड़ें। तो वो आइडियल एक सिस्टम जो है उस पे मूव करने के लिए बहुत ज़रूरी है कि जो पूरी व्यवस्था है उसे पहले सुधारा जाए।
ठीक है, हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत शुक्रिया। Thank you for joining NewsClick.